तो फाइनली यार MIUI EU ROM हमारे MIUI 11 के लिए यहां पे रिलीजड हो गया है MIUI 11 EU ROM आप देख सकते हो 9.9.26 यहां पे रिलीजड हो गया है और किस तरीके कर देखने को मिलता है क्या-क्या नया फीचर है चलिए सब यहां पे जानते हैं और किस तरीके से है कैसे इंस्टॉल करना है चलिए सब आपको बताता हूं उससे पहले यार प्लीज अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेट के लगा बड़न दबा देना वीडियो पसंद आए तो लाइक भी जरूर कर देना देर सो लाइक का एम रखते हैं यार अगर प्लीस देर सो लाइक तक यहाँ पे कर दो यहाँ पर पहले आपको कुछ जानकारी देदू तो MIUI EU Rome यहाँ पर होती है जो कि MIUI चाइना रोम के उपर बेस्ट रहती है अब इसमें खासियत क्या है देखो कस्टमाइजीशन तो ज़्यादा नहीं देखने को मिलते हैं लेकिन इसके अंदर एक खासियत आपको यह मिलती है कि pre-installed आपको Google Apps देखने को मिलते हैं जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो Google आपको देखने को मिल रहा है इसके अंदर आपको कुछ भी Chinese application नहीं देखने को मिलेगा यहां तक कि ऐसे function जो कि सिर्फ Chinese language में work करते हैं वो भी आपको इसके अंदर नहीं देखने को मिलने वाले हैं जो कि एक काफी अच्छी बात है और जो की काफी smooth बनाती है आपके यहां पर रोम को भी तो यह चीज एक खासियत मिलती है MIUI EU रोम को अगर आप इंस्ट्रॉल यहां पर करना चाहते हो सारी साथ इसमें जो MIUI चाइना के अंदर ना कुछ-कुछ devices के लिए कुछ-कुछ feature जो Xiaomi यहां पर चोरी पना करता उसको छुपा देता है वो MIUI यूस को बाहर निकाल के ले आता है आपके लिए ताकि आप इसको यहां पर easily अच्छे तरीके से इसको यूस कर पाओ तो चलिए यहां पर आपको दिखाता हूँ यह Redmi Note 7 में मैंने इस टाइम डाली हुई है यहां पर MIUI 11 EUROM आप देख सकते हूँ और यहां पर सबसे पहली चीज जो मैंने आपको बताया थे छुपा गर रखता है ना तो देखो MIUI 11 बीटा में आपको इस तरीके का नहीं देखने को मिलता है लोगो तो यहां पर यह लोगो भी जो Official MIUI 11 का होने वाला है वो आपको यहां पर देखने को मिल रहा है जो कि काफी अच्छा बात है यहां पर यह Animated लोगो आपको इसके अंदर देखने को मिलता है तो यह Animation वाला लोगो काफी जादा पसंद भी आता है लोगो को और काफी अच्छा भी लग रहा है जो कि पुराना लोगो है कई जोना जादा बैटर यहां पर मुझे लग रहा है ठीक ठाक लोगो आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है यहां पर आगर आपको देखाऊं वाट्स नीव वगैरा में तो वाट्स नीव में आपको यहां पर देखने को मिलता है इता बड़ा पूरा लिख्वा है जो की M.E.Y. 11 में चाइना बीटा का जो चेंज लॉग है वही चेंज लॉग आपको इसके अंदर देखने को मिलता है फिलाल के लिए जादा कुछ एड नहीं करा गया है पहली बिल्ट है इसलिए धीरे धीरे आपको चलके और भी जादा है यहाँ पे देखने को मिलेगा यह चीज आपको confirm यहाँ पे रहती है और इसमें weekly update आते हैं जैसे बीटा में weekly update आपको देखने को मिलते हैं यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा latest android security patch level जो की काफी अच्छा यहाँ पे रहता है बागी सारे option जैसे यहाँ पे casting printing वाले आपको देखने को मिलते हैं जो की MIUI 11 बीटा में आपको देखने को मिल जाते हैं चाइना में जिनकों पर मैंने कई सारे वीडियो बनाई है वो सब आपको इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं यहाँ पर कुछ अलग-अलग features जैसे raise to wave double tap to home screen और tap fingerprint sensor to wake तो यह option नहीं देखने को मिलता था यह नया आपको देखने को मिल जाता है power menu access का quick setting access का lock screen में भी आपको option मिल जाता है यहाँ पर अगर आप lock screen में जाओगे तो यहाँ पर quick setting का option आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है यहाँ पर Chinese वाले सारे variant हटा दिये है wallpaper करोसल में से अगर आपको इसको लगाना है तो आप इसको लगा सकते हो daily आपको नए-ने wallpapers देखने को मिलते हैं जो कि global version वाले होते हैं और काफी अच्छे यहाँ पर रहते हैं आप इन wallpaper को अपने home screen पे साथी साथ lock screen दोनों पे लगा पाऊगे तो इसका भी आपको एक अच्छा सा option इसके अंदर देखने को मिलता है फिलाल के लिए net मेरा यहाँ थोड़े दिक्कत दे रहा है तो मैं आपको यहाँ पर नहीं दिखा पर रहा हूं लेकिन यहाँ पर काफी अच्छा option आपको इसके अंदर देखने को मिलता है अगर आप चाहो तो इसको लगा सकते हो जो की काफी cool भी रहता है log screen info और log screen clock format same रहती है इसमें कोई changes नहीं देखने को मिलते हैं लेकिन काफी अच्छे से black अलगी clock आपको यहाँ पर देखने को मिलता है तो इन लोगों ने अभी तक यहाँ पर default MIUI 11 का font नहीं लगाया है यहाँ पर आपको पुराना ही रोबोटो default font देखने को मिलता है हो सकता है आने वाली एक दो update में आपको यहाँ पर देखने को मिल जाए तो यहाँ पर हो सकता है अभी कोई जाजा chances नहीं है फिलाल के लिए तो अभी हमको यही font देखने को मिलता है साथ साथ टेक्स साइज में यहाँ पर आपको boldness कम जादा करने का भी option इस बार अभी तक नहीं दिया गया है I think जब यहाँ पर यह लोग देंगे font को नया font तभी यहाँ पर boldness का भी option आपको मिलेगा notch and status bar आपको इसी तरीके का options आप देखने को मिल जाता है जो कि हम पहले भी देखते हुए आए है Hide notch में आपको तीनों option मिल जाते हैं जो कि काफी अच्छे से आपको यहाँ पर work करते हुए मिल जाएंगे Rounded corner शो करने का भी option आपको इसके अंदर देखने को मिलता है Sound and vibration में आ जाया तो यह same as usual menu आपको देखने को मिलता है जिसके अंदर काफी अच्छे नए तरीके के sound आपको दिये गए है AI से related काफी अच्छा है यहाँ पर improvement sounds quality में करा गया है nature related sound यहाँ पर लगाए गया है notification हमको same मिलता है notification shade भी आपको MIUI और Android में choose करने का option मिल जाता है जिसको भी आप चाहें यहाँ पर use कर सकते हैं अब आज है धमाकेदार चीज में जो कि है home screen जिसके अंदर जो एक missing feature है वो भी आपको यहाँ पर निकाल के बाहर दिया गया है जो कि है with app drawer या without app drawer तो यह feature अभी तक officially नहीं आया है I think धीरे धीरे आएगा लेकिन यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर इनको आपको MIUI में officially EU Rome में मिल जाता है कि अगर आपको app drawer चाहिए तो उसका भी option लेगे regular चाहिए तो उसका भी option देख सकते हो फिलहाल मैं यह app drawer यूज़ कर रहा हूँ एड कर गया है जैसे 6x6, 6x7 और 5x7 जो की काफी अच्छी चीज यहाँ पर रहती है यह सब option आपको इसके अंदर as usual देखने को मिलते है वालपेपर बगएर आपको सेम मिलते हैं जो की MIUI 11 के कुछ कुछ वालपेपर है ठीक था का आपको इसके अंदर देखने को मिल जाते ह एक ही आपको देखने को मिलता है जो कि रोडियम का आप अगर चाहें तो अपने से अपना कोई नया वालपे पर एड कर सकते हैं जो भी आपको यहाँ पर पसंद हो तो वो भी लगाने का इसके अंदर option मिलता है एक चीज काफी अच्छी है कि इसके अंदर आप 3rd party theme को यू एक आपको यह MiUI 11 वाली आइकन वाली देखने को मलती है लेकिन यहां पर आपको पुरानी MiUI 10 वाली Classic theme भी इसके अंदर देखने को बल जाती है जिसको आप यहां पर लगा पाओगे साथ ही साथ यहां पर आपको Limitless theme भी मिलती है जो कि आप यहां पर भी आप इसको लगा स चीज आप को देखने को मिल जाता है अबर जैसी आपको देखने को मिल जाता है यहाँ पर यहाँ पर यह देख सकते हो शोह-Ấ्वर्जीशipर त्रफेड Anatomy और यहाँ पर यह vibration जो कि आपको यहाँ पर देखने मिलता है Brazil setting फौर इंडिया उससिती Broadcast तो ये अर्थवेक वाला है वो भी आपको इसके अंदर देखने को मलता है emergency के लिए आपको alert यहाँ पे कर देता है जो की काफी अच्छा है आप यह देखना हुआ किस तरीके से यहाँ पे alert करता है कैसे work करता है और वो चीज आगे चलके हमको पता लगेगी यहाँ पे और भी आपको दिखाऊ नीचे तो battery and performance में भी आपको इसके अंदर ultra power battery saver देखने को मिल जाता है battery stats नहे वाले आपको देखने को मिल जाते हैं जो कि blue color के आपको यहाँ पे line में देखने को मिलते हैं और काफी useful भी है काफी अच्छे से work भी कर रहा है additional setting में date, time, language और input आपको देखने को मिल जाता है यहाँ पे language आपको कई सारी देखने को मिल जाती है तो जो लोग यहाँ पे सिर्फ Chinese और English के लिए अलग सी language पूछ रहते हैं उनके लिए काफी अच्छी यहाँ पे option है वो काफी सारी option आपको इसके अंदर language देखने को मिल जाती है जिसको आप use कर पाओगे उसके लाबा button, shortcuts वगएरा आपको देखने को मिल जाते हैं as usual यह सब चीज आपको पहले भी देखने को मिल जाते हैं as usual पहले नहीं करा है तो जो चीज हमको पहले मिल देती वही चीज मिलेगी apps वगएरा में आपको app lock, app permission, same option देखने को मिलता है जो की काफी अच्छा है यहाँ पर रहता है screen time में आए तो यहाँ पर थोड़ा बहुत changes करा गया है यहाँ पर latest screen time आपको देखने को मिलता है और last seven days वाला देखने को मिल जाता है more आप यहाँ पर check कर सकते हो इस तरीके से option मिलता है screen alert time भी आपको यहाँ पर मिलता है थोड़ा अलग है यहाँ जो MIUI China में मिलता है उसके अंदर आपको inbuilt दो ही option देखने को मिलते है जो कि थोड़े अलग से यहाँ पर आपको option रहते है अगर मैं यहाँ पर अपना दूसरे phone में आपको दिखाऊं जिसके अंदर MIUI China Room पड़ी हुई है तो यहाँ पर screen time देखोगे तो आपको इस तरीके का देखने को मिलता है और इसमें आपको difference देखने को मिलता है तो यहाँ पर यह दोनों में अलग तरीके का screen time है यहाँ पर app screen time limit भी है और device का भी time limit लगाने का है यहाँ पे screen का ही सिर्फ लगाने का है और यह app का नहीं है तो यह चीज आपको दोनों difference देखने को थोड़ा बहुत मिलता है I think दीरे दीरे आगे चलके आपको और भी जादा features एड़ होंगे MIUI Euro में Special features में आप देख सकते हों यहाँ पे काफी सारे features कम ही है क्योंकि जो features चाइना के language में है उसको सबको हटा देता है तो चाइना वाले आप use भी नहीं कर पाऊगे तो उसका कोई भी फाइदार रहता नहीं है तो इसलिए यहाँ पे जैसे कि game turbo mode है quick reply है second space है game turbo mode आपका काफी अच्छे से काफी smoothly work कर रहा है इसमें भी कोई problem आपको नहीं देखने को मलती है और काफी अच्छे अच्छे function में नए design में आपको देखने को मल जाता है अगर हम बाहर आए तो आपको यहाँ पे camera app में आपको दिखाना चाहूँगा कि camera app में यहाँ पे दो-तीन चीज़े add करी गई है जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो एक नया option जो की है dynamic shot इसके अंदर आप dynamic shots ले सकते हो जो की काफी अच्छा option आपको देखने को मलता है अगर आपको dynamic shots on है तो थोड़े बहुत movement वाले shot आपको देखने को मिलने वाले है तो इस तरीके से देख सकते हो आपको कई सारे यहाँ पे यह shot लेता है जो best है उसमें से आप इसको choose करके अपना shot best photo select कर सकते हो तो यह भी option आपको मिलता है साथी साथ यहाँ पे आपको filters में आपको sky का भी option मिल जाता है master mode भी इसके अंदर देखने को मलता है camera की quality भी काफी अच्छी आपको देखने को मलती है video recording में अगर आपको ले चलू तो यहाँ पे settings में तो 1080p 60fps तक देखने को मलती है आपको यहाँ पे 4K नहीं देखने को मलता है तो यह चीज़ भी आप यहाँ पे ध्यान अकले जगा 48 में आप Excel Cam Mode, Night Mode वगएरा Sub Pro Mode सब देखने को मलता है और काफी अच्छे से यहाँ पे आपका work करता हुआ भी रहता है यहाँ पे आपको browser भी दिखा दूँ तो browser भी आपको no ads वाला देखने को मलता है जो की काफी अच्छी बात है और यहाँ पे gallery weather app आपको same मलता है और यहाँ तक की music app में भी आपको कोई भी ads वगएरा नहीं देखने को मिलेंगे साथी साथ यहीं पे जो की me video है उसमें भी आपको कोई ads नहीं देखने को मलता है तो इस तरीके से आपको clean UI इदम दी जाती है notes वगएरा में आपको जैसे की देखने को मलता था talks वगएरा वो सब आपको इसके अंदर देखने को मल रहा है लेकिन बिना ads के या बिना किसी Chinese language के जो कि यह काफी अच्छा यहाँ पे रहता है calendar भी आपको दिखा दूँ तो calendar में भी यहाँ पे Chinese language में लिखा हुआ आता है तो वह चीज को भी यहाँ से हटा दिया गया है आपको setting में ले चलके भी दिखा दूँ तो यह Chinese calendar है अगर आप इसको on करोगे तो तब भी आपको यहाँ पे यह चाइना में लिखा हुआ नहीं आएगा जो की अगर आप MIUI 11 चाइना में है तो वह लिखा हुआ उसमें आता है अभी यहाँ पे global आया नहीं है तो इसलिए global का आपको यहाँ पे नहीं देखने को मल रहा है लेकिन धीरे धीरे आपको उसका भी integration यहाँ पे हो जाएगा app vault का बें दिखाना भूल गया तो app vault भी आपको इस तरीके से देखने को मलता है यहाँ पे कोई भी फाल्तू वाले आइटम नहीं है जो कि आपको चाइनीज वाले है वो सबको हटा दिया गया है लेकिन यहाँ पे आपको shortcuts देखने को मलता है एक चीज यहाँ पे वो हटा द देखने को मलते हैं उसी के लावा यहाँ पे widgets वगेरा भी same मलते हैं ज्यादा कुछ यहाँ पे difference नहीं देखने को मलता है setting भी आपको home screen layout और default यहाँ पे मलती है और drop down menu में आप यहाँ पे देख सकते हो उपर आपको जो की है weather देखने को मल जाता है जो की काफी अच्छा है आपको dark mode और ultra power saving mode भी इसी के अंदर देखने को मलता है जिसको आप one click से enable कर सकते हो अगर यहाँ पे ultra power saving mode को यहाँ पे one tap कर höher हो तो इस तरीके से हैं पर अपको open होता है और यहाँ पर open होता है थोड़ा यहां पर saving करता है और turn on हो जाता है तो इस तरीके से आपको ultra power battery saver दे प्रेट कर सकते हो अपने हैं तो काफी अच्छा है यहां पर मल जाता है इंस्टॉल कैसे करना है सेम प्रोसेस है जैसे चाइना रोम को आप फ्लेश करते हो सब चीज वाइब करके इसको फ्लेश करो बस काम हो जाएगा इसमें कुछ जादा कुछ नहीं करने की जरुट है मैंन लिंक मिलजाएगा डिस्क्रिप्चन में तो लहाल के लिए भी प्रविड़ो में उद्थ ही वीडियो फिसरी सब्ससेंद आए तो प्लीज लाइक जरू करना अगर नहीं आए त्षरी वीडियो में तब टक लिए एक Case of Nursing